जादूई बैग की कहानी यह कहानी है एक छोटे से गाउं के बच्चे नीलो की जो अपने गरेब परिवाग में रहता था उसके पिता दिन भर मेहनत करते थे और मा घर के कामों में लगी रहते थी नीलो का बस एक ही खुआप था अच्छे सिक्छा से भरा भविश्य बनाना एक दिन नीलो के जनम दिन पर उसके पिता जी ने उसे एक विशेश बैग दिया बैग देने के समय उसके चहरे पर खुशी का उजाला था बैग में थी कुछ विशेश सक्तियां जो किसी मुश्किल में उसकी सहायता कर सकती थी नीलो ने विशेश गडित में समस्याओं का समधान करने में बैग की मदद ली वह जब भी अध्यन करता उसे अपनी बैग से जादूई संख्याएं और पहलियां मिलती थी जो उसे समझाने में मदद करती थी एक दिन नीलो के स्कूल में एक गरीब छात्र को उसकी मदद चाहिए थी उसने अपने जादूई बैग से उसे पुस्तके और सिक्षात्मक सामगरी दी जिससे वह सभी अपना अध्यन करने में सफल हो सके यह अनुभव नीलो को यह बताता है कि उसका जीवन और बैग उसे दूसरों के मदद करने के लिए ही नहीं बलकि समाज में एक परिवर्तन लाने के लिए भी है नीलो ने बड़े संकल्प से अपने अध्यन में जुट जाता है वह अपने बैग के सहारे शंगर्ज करता है और अच्छे सिक्षा प्राप्त करता है उसका यह यात्रा उसे ना सिर्फ अच्छे अंकों से युक्त करती है बल्कि उसे एक समझदार और सहानु भूती भरे व्यक्ती बनाती है इस कहानी के अंत में नीलो अपने जादूई बैग के माध्यम से अपने गरीबी के कारण भी नहीं बल्कि अपनी महनत और आत्म विश्वास के कारण समाज में उच्छ इस्तान प्राप्त करता है बैग ने उसे सपनों के रास्ते पर आगे बढ़ने के लिए प्रेरिर किया और उसकी जिन्दगी को बदल दिया इसी प्रिकार बच्पन की जादूई बैग एक भावनात्मक कहानी है जो अपने सपनों को पूरा करने के लिए श्रंगर्ज करके और दूसरों के मदद करने की महत्व पूर्णता को उजाकर करती है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो प्लीस लाइक से और सब्सक्राइब कीजिए देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए बाबाई